नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। अगर वीडियो पे आप नए हो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। शुरू करते हैं। देखिए HDFC Bank में हुआ क्या है। HDFC Bank बहुत टाइम से नहीं भागा था तो अब भाग रहा है और उसी वजह से मार्केट को ये ड्रैग कर रहा है ऊपर तक। अब आगे क्या कर सकते हैं, उससे पहले आप ये देख लीजिए F I R D I I का डेटा, उसके बाद फिर हम बात करेंगे। देखो एफ I I market में आज ग्यारह सौ पचहत्तर दशमलव नौ एक करोड़ का इन्होंने बाई किया है कैश में, और D I I mutual fund जो कि एक सौ उनचास दशमलव चार पाँच करोड़ का कैश में सेल किए हैं। ठीक, इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो छब्बीस सौ अट्ठानवे करोड़ और इंडेक्स ऑप्शंस की बात करें तो लगभग छप्पन हजार करोड़। स्टॉक फ्यूचर की बात करें तो ग्यारह सौ अट्ठारह करोड़ और स्टॉक ऑप्शन की बात करें तो आठ सौ अट्ठाईस करोड़। मतलब कुल मिला के ये जो डेटा आज है ये चौंकाने वाला डेटा है कि इतनी बड़ी जो पोजीशन एफ I I ने आज बनाई है। ठीक, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या अब हमारा मार्केट टॉप फॉर्म कर रहा है, क्या हमारा मार्केट अब गिरने वाला है? चलिए समझते हैं। देखो अभी जब तक मैंने मेरी पिछली वीडियो में आप देखेंगे कि मैंने बताया था HDFC भागेगा और उसका टारगेट भी मैंने दिया था, और आज दिखाऊंगा मैं कि वो टारगेट क्या है। डेली टाइम फ्रेम में चलते फिर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में समझेंगे। ठीक, देखो डेली टाइम फ्रेम में मैंने काफी टाइम से बताया था कि ये जो लेवल है सत्रह सौ बीस वाला लेवल, ये इसका टारगेट है, near term target, long term नहीं नियर टर्म। लॉन्ग टर्म में दो हज़ार टारगेट है, लेकिन नियर टर्म का सत्रह सौ बीस टारगेट है। और मैंने जो अपनी पोजीशन बनाई थी वो चौदह सौ छिहत्तर पे बाई किया था, तो लगभग मैंने इस लेवल पे बाई किया था और अच्छी खासी पोजीशन बना के रखी थी। आज मैंने इसमें लगभग इकतीस हजार पाँच सौ के प्रॉफिट में मैंने सारा माल बेच दिया, सब कुछ बुक कर दिया, मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा, HDFC में सारा बेच दिया। ठीक, साढ़े इकतीस हजार के प्रॉफिट में। क्यों बेच दिया? क्योंकि मेरा टारगेट आ गया। मैं स्विंग ट्रेड करता हूं तो ऐसा नहीं है तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए, कुछ टाइम के लिए अपना जब टारगेट आ जाता है तो मैं उससे निकल जाता हूं। अब आगे क्या हो सकता है, देखो यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे रेजिस्टेंस, यहाँ पे रेजिस्टेंस, फिर सेल ऑफ, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस, फिर सेल ऑफ, फिर कंसोलिडेट करके ऊपर गया, फिर यहाँ रेजिस्टेंस आ गया। अब आगे क्या, आगे देखो, अब आगे हो सकता है कि ये थोड़ा सा यहाँ से करेक्ट करे। ठीक, HDFC Bank हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा नीचे आए और इस लेवल पे सपोर्ट ले।
1650 के लेवल पे इसका सपोर्ट होना चाहिए अब, ठीक, 1650 के लेवल पे। अगर ये 1650 के लेवल पे सपोर्ट नहीं लेता है, अगर ये इसको क्रॉस कर देता है, तब हमें वेट करना पड़ेगा इस लेवल पे आने का, मतलब 1720 के लेवल पे पुनः एज ए सपोर्ट आएगा, उसके बाद फिर हम यहाँ पे आगे इसमें पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या कर सकते हैं अभी फिलहाल के लिए, अभी फिलहाल के लिए वेट एंड वॉच की स्थिति है। क्यों? आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम में चलिए तो यहाँ पे छोटा सा मुझे डबल टॉप पैटर्न की तरह दिखाई दे रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे ये ऊपर गया है, ठीक है, ये समथिंग लाइक दिस, ठीक है, डबल टॉप पैटर्न की तरह 15 मिनट टाइम फ्रेम में दिखा रहा है। तो अगर ये यहाँ से सेल ऑफ आएगा भी तो कहाँ आएगा, देखो एक थोड़ा सा यहाँ पे रुक सकता है। अगर ये यहाँ पे भी नहीं रुका और गिरा तो ये लगभग इस लेवल पे आएगा 1660, लेकिन मुझे इसका स्ट्रांग सपोर्ट दिखता है कितना, 1650। मतलब अगर करेक्ट हुआ 50 रुपए यहाँ से, तो मैं यहाँ से फिर क्या करूंगा, फिर यहाँ से मैं बाई पोजीशन बनाऊंगा, ठीक है। तो क्या करना है, अगर ये ऊपर ना जाके यहीं से सेलिंग स्टार्ट हो जाती है तो इस लेवल पे अच्छा खासा सपोर्ट है 1650 के लेवल पे। लेकिन छोटा-छोटा सपोर्ट की बात करें तो ये सपोर्ट और इस लेवल मतलब 1670, मैं बता देता हूं यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन में ड्रॉ कर देता हूं। देखो एक तो यहाँ पे है सपोर्ट कितने पे, 1700 पे, दूसरा सपोर्ट है इस लेवल पे 1670, और तीसरा जो सपोर्ट दिख रहा है, जो स्ट्रांग सपोर्ट दिख रहा है, वो मुझे दिख रहा है 1650 के लेवल पे, ठीक। ये तीन सपोर्ट मुझे अच्छे खासे HDFC Bank के लिए दिख रहे हैं। अब आगे क्या, आगे इसी के लिए आपको वेट करना पड़ेगा और चीजों को समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अब इसने 1620 का टारगेट दे दिया है मुझे, आज आया नहीं, हालांकि सोलह सौ, सत्रह सौ बीस का टारगेट था, सत्रह सौ अट्ठारह, सत्रह सौ उन्नीस, सत्रह सौ सोलह यही आया है जो टारगेट। लेकिन अब इसके ऊपर तभी ये मैं पोजीशन बनाऊंगा जब ये इस तरीके से ऊपर जाके और यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के यहाँ जैसे सपोर्ट ले, रेजिस्टेंस को एज ए सपोर्ट मानेगा, ऊपर जाएगा, तब मैं इस स्टॉक में पोजीशन बनाऊंगा। फिलहाल के लिए ये वीडियो यहीं तक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।